तो गाइस कल से लेके आज के बारे में बहुत सारी बातें हो रही है और ऑब्वियसली यार कल उनका लास्ट मैच था स्मैकडाउन में और काफी इमोशनल मोमेंट था वो। तो उसी को लेके गाइस एज के फैंस यार आप लोग के लिए बहुत ज्यादा गुड न्यूज है एंड यह कह लो बहुत अच्छी न्यूज है आप लोग की एज के कॉन्ट्रैक्ट को लेके और उनके फ्यूचर प्लान को लेके। तो सबसे पहले इनके कॉन्ट्रैक्ट के बारे में बात करता हूँ और इनके कॉन्ट्रैक्ट में अभी भी एक महीना बाकी है, तो क्या एक महीना और रेसलिंग करेंगे? तो मैं आप लोग को बता दूं अभी भले ही इनका एक महीना बाकी है इनके कॉन्ट्रैक्ट में, लेकिन गाइस इनके जितने मैचेस उनके कॉन्ट्रैक्ट में लिखे थे ना उतने मैचेस ये लड़ चुके हैं। तो इसका मतलब ऑफिशियली जो इसमें आई मीन इनका स्मैकडाउन में जो इनका मैच था वो गाइस उनका आखिरी मैच ही था और ये ऑफिशियली अपने कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से डन हो चुके। तो भले ही अभी एक महीना बाकी हो, लेकिन हाँ गाइज इनका वो आखिरी मैच ही था जो स्मैकडाउन में आप लोगों ने देखा। तो आप लोग सोच रहे होंगे गुड न्यूज़ क्या थी भाई, तो आप लोगों को मैं बता दूं यार, देखो इनका जो कॉन्ट्रैक्ट है वो भले ही खत्म होने वाला हो, लेकिन WWE में अभी भी इनके रेसलिंग कैरियर को लेकर डिस्कशन चल रहा है एंड मे बी इनका जो कॉन्ट्रैक्ट है वो उसको बढ़ा के रेसलमेनिया 40 तक ले जाया जाए। तो सबसे पहले एज अ ट्रिब्यूट काफी अच्छा मैच था एज वर्सेस शेमस, लेकिन इतना ज्यादा ओवरवेलमिंग नहीं था या कह लो बहुत ही बड़ा नहीं था। तो गाइस शायद से रेसलमेनिया 40 तक अगर इनका कॉन्ट्रैक्ट को एक्सटेंड किया जाता है तो वो बहुत ज़्यादा परफेक्ट प्लेस होता है एज के रिटायरमेंट के लिए। तो यही चीज़ मैं आपको बताया, अभी डिस्कशन चल रहा है कि इनके कॉन्ट्रैक्ट को आगे बढ़ाया जाए और देखो अगर बढ़ जाता है तो हम फैंस के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। चलो नेक्स्ट हम लोग अब बात कर लेते हैं कर्ट एंगल के उस स्टेटमेंट को लेके जो कि उन्होंने रोमन रेंस को लेके बोला है। तो उन्होंने बोला है कि आप लोग के जो रोमन रेंस है वो गाइस ब्रूनो समर्टिनो का रिकॉर्ड तोड़ सकते, जो कि भाई अब से लेके चार साल बाद टूटेगा। It means 2027 या 2028 के अराउंड रोमन रेंस ब्रूनो समर्टिनो का रिकॉर्ड तोड़ सकते हैं, ऐसा मानना है आप लोग का कर्ट एंगल का। और यहाँ पे आप लोग एग्री करते हो कर्ट एंगल की स्टेटमेंट से, लेकिन मैं यहाँ पे डिसएग्री करना चाहूंगा क्योंकि रोमन रेंस थोड़ा सा जो ब्लड लाइन की स्टोरी लाइन है वो थोड़ा सा मुझे बोरिंग लगने लगा है। एंड चार साल रोमन रेंस अपनी स्टोरी लाइन को किस तरीके से स्ट्रेच करेंगे या फिर क्या ऐसा डब्ल्यू डब्ल्यू को दिखाने को है जो मतलब आप लोग सोच रहे हो चार साल बहुत ज़्यादा होता है। एंड ब्रूनो समर्टिनो का रिकॉर्ड तोड़ने के लिए गाइस बहुत ही ज़्यादा इंगेजिंग स्टोरी लाइन बनानी पड़ेगी इन चार साल के दौरान, ताकि ब्रूनो समर्टिनो का रिकॉर्ड तोड़ेंगे। एंड देखो उस टाइम पे जो ब्रूनो समर्टिनो का जब टाइम था तो वो एक साल में वो टाइटल डिफेंड करते, डिफेंस करते थे एंड स्टोरी लाइन में कुछ ऐसा खास हो भी या ना हो लेकिन सुपरस्टार फिर भी चल जाता था। लेकिन आज की डेट में फैंस काफ़ी ज़्यादा जज करने लगे सुपरस्टारों को, तो इट्स नॉट पॉसिबल. वैसे भी रोमन रेंस ने ब्रूनो समर्टिनो को रिकॉर्ड तोड़ ही दिया क्योंकि जितना वो अपीयरेंस करते, जितना वो डब्ल्यू डब्ल्यू में आते, उतना शायद यार ब्रूनो समर्टिनो ने अपना अपीयरेंस दिया होगा या फिर शायद शायद ही उतना मैचेस लड़े होंगे। वैसे आप लोग को क्या मानना है इसके ऊपर, आप लोग बताओ यार कमेंट सेक्शन में।